फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Poco X6 Neo Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फोन का जो hotspot है वो काम नहीं कर रहा है, उसमें प्रॉब्लम आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप solve kaise कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फोन का जो hotspot है वो काम नहीं कर रहा है तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले तो आपको अपने फोन को एक बार ना रिबूट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन में ना ये फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इस ऐप के अंदर आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन आपको टैप करना है, ऐप, ठीक है। तो अगले पेज में आपको सबसे ऊपर सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है, ये एंड्रॉइड सिस्टम, एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। अब आपका ये वाला पेज आएगा, इस पेज में आपको स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। तो आपका ये जो पेज आएगा ना, इसे ओके करना है। तो आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाता है। अब आपको अगला काम करना है क्या, बैक पेज पे जाना है। अब इसके भी बैक पेज पे जाना है। तो यहाँ पर आपको है ना एंड्रॉइड सिस्टम के ठीक नीचे आपको ये ऑप्शन मिलता है Android system web view, Android system web view का ये ऑप्शन टैप करना है। तो आपका ये वाला पेज आएगा। इस पेज में आपको स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको यहाँ पर जो है नीचे की साइड क्लियर डेटा का ऑप्शन टैप करना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको क्लियर कैच, क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका इस पेज में ना ओके करना है। तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। ये दो प्रोसेस आपको ये भी कर लेने हैं। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले मोबाइल फोन का ना इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिक्योरिटी अपडेट आपको लिखना है, ठीक है। नीचे की साइड आपको सिक्योरिटी अपडेट का ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। <coughs> आपका फोन डायरेक्टली आपको इस सेटिंग में लेकर आ जाएगा। सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन टैप करेंगे तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना है क्या, आपको अपने मोबाइल फोन को ना फैक्ट्री रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं ना, तब आपको फोन को फैक्ट्री रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो होता है फैक्ट्री रीसेट का, फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में ना नीचे की साइड इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। आपका ये पेज आता है एक, इसमें आपको फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करेंगे तो इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन की जो hotspot की प्रॉब्लम है ये आपकी solve हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का आपको ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा का सारा डेटा का अपना बैकअप ले लीजिए अपने फोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे तो इससे आपकी प्रॉब्लम जो है वो solve हो जाएगी, ठीक है।